कहानी रामपुर का एक छोटा गाँव था। उस गाँव में एक किसान रहता था। वह खेती करता था। उनके दो बेटे थे। दोनों बेटे आलसी थे। वे कुछ भी काम धंधा नहीं करते थे और आपस में लड़ते झगड़ते ही रहते थे। किसान ने अपने बेटे को बहुत समझाया, लेकिन वे कुछ भी नहीं समझते थे। किसान की चिंता बढ़ती ही जाती थी। अपने बच्चों को समझाने का किसान ने नया तरीका ढूंढा। उन्होंने अपने दोनों बेटों को बुलाया। एक बेटे को लकड़ियों का एक गट्ठर लाने के लिए कहा। लड़का गट्ठर ले आया। किसान ने इस गट्ठर को तोड़ने के लिए दोनों बेटों को कहा। दोनों बेटों ने रस्सी से बंधी हुई गट्ठर तोड़ने का प्रयत्न किया, लेकिन एक भी लड़का वह गट्ठर तोड़ नहीं सका। किसान ने बाद में लकड़ी की गट्ठर को छोड़ दिया और दोनों लड़कों को एक एक लकड़ी तोड़ने के लिए कहा। दोनों लड़के ने एक एक लकड़ी बारी बारी ली और तोड़ दी। किसान ने दोनों बेटों को सीख दी कि यदि आप साथ रहोगे तो आपको कोई तोड़ नहीं सकेगा, अलग नहीं कर सकेगा। यदि अकेले रहे तो कोई भी तोड़ जाएगा। मिलजुल कर रहोगे तो मज़बूत बनोगे और लड़ते रहोगे तो कमज़ोर बनोगे। उसी दिन से दोनों भाई मिलजुल कर रहने लगे।